Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहां पर क्लास नाइन्थ की NCERT Geography की सीरीज चल रही है। आज आपका इसी क्रम में अध्याय छठवां है। यहाँ पर हम लोग जनसंख्या के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग जनसंख्या के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, किसी भी देश का निर्माण वहां पर रहने वाले लोगों से होता है और लोग ही किसी देश के सबसे बड़े संसाधन होते हैं। लोग ही किसी देश को आर्थिक रूप से आगे ले जाते हैं, लोग ही देश को समृद्ध बनाते हैं। यानी लोग जो हैं, किसी देश में रहने वाले लोग जो हैं वो सबसे बड़े मानव संसाधन हैं। ये जो लोग हैं, ये मानव जो हैं, संसाधनों का निर्माण तो करते ही हैं, उपयोग भी करते हैं, साथ ही ये स्वयं में भी विभिन्न गुणों वाले संसाधन होते हैं। देखिए, प्रकृति में जो बहुत सारी चीज़ें थी जिनके बारे में हम लोग नहीं जानते थे, उनको संसाधन किसने बनाया? मानव ने बनाया। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर कोयले की बात करें तो कोयला तब तक चट्टान का एक टुकड़ा था जब तक कि मानव ने उसे प्राप्त करने की टेक्निक का आविष्कार नहीं कर लिया और उसे संसाधन नहीं बना लिया, तब तक वो केवल एक पत्थर का टुकड़ा था। लेकिन जब मानव ने कोयले को प्राप्त करने की टेक्निक का आविष्कार कर लिया, उसका उपयोग करने का तरीका सीख लिया, फिर कोयला जो है संसाधन बन गया। ठीक वैसे ही अगर हम बात करें सूर्य के प्रकाश की, तो सूर्य का प्रकाश एक समय तक केवल सूर्य का प्रकाश था, जब तक कि मानव ने इसको संसाधन में, विद्युत में कन्वर्ट नहीं कर लिया। जब मानव ने फोटोवोल्टिक सेल का आविष्कार किया, यानी जो सोलर सेल है उनका आविष्कार कर लिया, उसके बाद सीधे सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने की युक्ति ढूंढ ली, तो सौर ऊर्जा आज की डेट में एक संसाधन बन चुकी है। तो यहाँ पर आगे बताया गया कि जैसे प्राकृतिक घटनाएं हैं जैसे कि बाढ़ या फिर सुनामी, ये जब किसी घनी आबादी वाले गांव या शहर को प्रभावित करती हैं तभी वो आपदा मानी जाती है। देखिए, गांव या शहर में कौन रहता है? गांव या शहर में लोग रहते हैं। तो जब ये प्राकृतिक घटनाएं बाढ़ या सुनामी गांव या शहर में रहने वाले लोगों को प्रभावित करती हैं तो इसको आपदा कहा जाता है। सामाजिक अध्ययन में अगर हम लोग देखें तो सामाजिक अध्ययन में जनसंख्या एक आधारित तत्व होता है और ये एक संदर्भ बिंदु है जिससे दूसरे तत्वों का अवलोकन किया जाता है। यानी जनसंख्या को आधार में रखकर ही हम दूसरे जो संदर्भ बिंदु हैं, दूसरे तत्व हैं, उनका हम अवलोकन करते हैं और उसके अर्थ और महत्व ज्ञात किए जाते हैं। देखिए, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हम लोग किसी भी चीज़ की अगर एनालिसिस करेंगे तो उसके केंद्र बिंदु में कौन होगा? जनसंख्या होगी। अगर हम पर्यावरण की बात करेंगे तो पर्यावरण के प्रभाव किस पर पड़ेंगे? पर्यावरण के प्रभाव पड़ते हैं मानवों पर, देश पर, तो उसके केंद्र में भी क्या है? जनसंख्या ही है। अगर हम शिक्षा की बात करें, अगर हम देश की समृद्धि की बात करें, विकास की बात करें, तो सबके केंद्र में जनसंख्या ही है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि सामाजिक अध्ययन में जनसंख्या क्या है? एक आधारित तत्व है। संसाधन, आपदा और विनाश का अर्थ केवल मानव के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये सभी चीजें मानवों के जीवन को अस्त व्यस्त कर देती हैं, मानव के जो क्रियाकलाप हैं, रोजमर्रा के जो क्रियाकलाप हैं उनको अस्त व्यस्त कर देती हैं। इसलिए संसाधन, आपदा और विनाश, इनका अर्थ केवल मानव के लिए महत्वपूर्ण है।
आगे यहाँ पर जनसंख्या का आकार और वितरण के बारे में बताया गया है। देखिए यहाँ पर भारत की जनसंख्या का आकार और संख्या के आधार पर वितरण है। तो यहाँ पर सबसे पहले जनगणना के बारे में बताया गया, यानी सेंसस के बारे में बताया गया है। एक निश्चित समय अंतराल में जनसंख्या की जो आधिकारिक गणना की जाती है उसको हम लोग जनगणना कहते हैं। भारत में सबसे पहली बार जो जनगणना है वो अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। हालांकि उस समय इसकी स्टार्टिंग केवल हुई थी, उस समय संपूर्ण जनगणना नहीं की जा सकी थी, इसका प्रयास किया गया था। तो भारत में सबसे पहली बार जनगणना का प्रयास जो है सन अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो, यानी उस समय वायसराय लॉर्ड मेयो थे, तो उनके कार्यकाल में किया गया था। हालांकि अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल से पहली बार एक संपूर्ण जनगणना की जा सकी और उस समय से क्या है, उस समय से प्रत्येक दस वर्ष पर जनगणना होती है। अभी वर्तमान में आपके भारत में दो हज़ार ग्यारह की जो पंद्रहवीं जनगणना है इसी के आंकड़े चल रहे हैं, क्योंकि जैसा कि आपको पता है हर दस साल में जनगणना होती है। दो हज़ार इक्कीस में जनगणना नहीं हो सकी, उसका रीजन है कोविड। कोविड की वजह से वैसे दो हज़ार बीस से जनगणना स्टार्ट होनी थी, कोविड की वजह से जनगणना स्टार्ट नहीं हो पाई। तो अब तक आपके सामने जो नवीनतम जनगणना है उसके आंकड़े नहीं आ पाए क्योंकि सर्वे नहीं हो पाया है। तो अभी भी हम लोग आधारिक तौर पर दो हज़ार ग्यारह के जो सेंसस है उनको ही लेकर चल रहे हैं। इस चैप्टर में भी दो हज़ार ग्यारह के सेंसस को ही आधार माना गया है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि भारतीय जनगणना जो है जनसांख्यिकीय, सामाजिक और आर्थिक आंकड़ों का सबसे बृहद स्रोत है। यानी कि भारतीय जनगणना से हमें यहाँ पर भारत में रहने वाले लोगों के बारे में, उनके सामाजिक जीवन के बारे में, उनकी आर्थिक स्थिति के बारे में, सबके बारे में पता चलता है। मार्च दो हज़ार ग्यारह तक भारत की जनसंख्या बारह हज़ार एक सौ छह लाख थी, जो कि विश्व की कुल जनसंख्या का साढ़े सत्रह फीसद थी। यानी कहने का मतलब यह है कि हमारे यहाँ जो पंद्रहवीं जनगणना हुई है दो हज़ार ग्यारह वाली, उसके अकॉर्डिंग भारत में जो जनसंख्या है वो बारह हज़ार एक सौ छह लाख थी, जो कि विश्व की संपूर्ण जनसंख्या, यानी विश्व की संपूर्ण जनसंख्या कितनी है, हंड्रेड परसेंट है, उसका साढ़े सत्रह फीसद भाग जो केवल भारत में निवास कर रहा है और शेष विश्व में साढ़े बयासी फीसद जनसंख्या निवास कर रही है। यहाँ एक सौ इक्कीस करोड़ लोग भारत के बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में असमान रूप से वितरित हुए हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत के संपूर्ण भूभाग पर जनसंख्या का वितरण एक जैसा नहीं है। भारत के कुछ हिस्से ऐसे हैं जहां पर जनसंख्या की बसावट सघन है, वहीं कुछ हिस्से ऐसे हैं जहां पर जनसंख्या की बसावट विरल है। जैसे गंगा के मैदान की बात करें, उत्तर भारत की बात करें तो उत्तर भारत में गंगा का जो मैदान है यहाँ पर जनसंख्या की जो बसावट है काफ़ी ज़्यादा सघन है। वहीं भारत के पठार, पहाड़ या फिर जो रेगिस्तानी हिस्से हैं वहाँ पर जनसंख्या की बसावट जो है विरल है। बताया गया है कि भारत का जो भूभाग का क्षेत्रफल है कितना है, बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है, जो कि विश्व के स्थलीय भूभाग का दो दशमलव चार फीसद है। यानी हमारे पास जितना भूभाग है ये विश्व के संपूर्ण भूभाग का दो दशमलव चार फीसद है और बाद बाकी विश्व के पास कितना है, सत्तानवे दशमलव छह फीसद।
2011 की जनगणना के अनुसार देश की सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है वो यूपी है, जहां की कुल आबादी उन्नीस सौ अट्ठानवे लाख है। यानी कहने का मतलब यह कि उत्तर प्रदेश की कुल आबादी कितनी है? उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख, लगभग बीस करोड़ आबादी वाला राज्य यूपी है, जो कि भारत का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला राज्य भी है। यूपी में देश की कुल जनसंख्या का सोलह फीसद हिस्सा जो है निवास करता है। दूसरी ओर जो आपके हिमालय क्षेत्र के राज्य हैं जैसे कि सिक्किम, सिक्किम की आबादी कितनी है? केवल छह लाख है। वहीं आपके यूनियन टेरिटरीज जो आपका द्वीप है लक्षद्वीप, तो लक्षद्वीप द्वीप समूह की जो कुल आबादी है वो चौंसठ हजार चार सौ तिहत्तर हजार लोग निवास इस पर करते हैं। यहाँ पर देखिए जो भी आंकड़े दिए जा रहे हैं दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अकॉर्डिंग आंकड़े यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अकॉर्डिंग सिक्किम की आबादी केवल छह लाख है, वहीं लक्षद्वीप की जो टोटल Population है वो चौंसठ हजार चार सौ तिहत्तर है। भारत की लगभग आधी आबादी केवल पांच राज्यों में निवास करती है। यहाँ पर उन पांच राज्यों के बारे में बताया गया है, उनका क्रम बताया गया है। जैसा कि आप लोग जानते हैं सबसे ज़्यादा आबादी वाला राज्य आपका यूपी है, उसके बाद फिर महाराष्ट्र का नंबर आता है, फिर बिहार आता है, फिर पश्चिम बंगाल, फिर आंध्र प्रदेश। ये वो पांच राज्य हैं जहां पर भारत की आधी जनसंख्या निवास करती है। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान जो है देश का सबसे बड़ा राज्य है, लेकिन इसकी आबादी भारत की कुल जनसंख्या का केवल साढ़े पाँच फीसद है। यानी देश का सबसे बड़ा राज्य होने के बाद भी राजस्थान की जो टोटल Population है ये भारत की कुल जनसंख्या का केवल साढ़े पाँच फीसद है। देखिए आगे यहाँ पर घनत्व के आधार पर भारत में जनसंख्या वितरण बताया गया है। तो यहाँ पर जनसंख्या घनत्व के बारे में पहले बताया गया है कि प्रति इकाई क्षेत्रफल में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। और भारत जो है विश्व के घनी आबादी वाले देशों में से एक है, यानी भारत विश्व का एक ऐसा देश है जहां पर घनी आबादी पाई जाती है। दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग भारत का जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। यानी कहने का मतलब यह कि हमारे यहाँ एक वर्ग किलोमीटर में तीन सौ बयासी व्यक्ति औसत रूप से निवास करते हैं। हमारे यहाँ बिहार राज्य का जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है। बिहार राज्य में एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ग्यारह सौ छह व्यक्ति निवास करते हैं। वहीं आपके पहाड़ी राज्य अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में एक वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में मात्र सत्रह व्यक्ति ही निवास करते हैं। असम की बात करें तो असम में तीन सौ अट्ठानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। वहीं अधिकतर आपके जो प्रायद्वीपीय राज्य हैं या फिर जो पहाड़ी राज्य हैं उनका जनसंख्या घनत्व मध्यम है, क्योंकि रीजन यहाँ पर दिया गया है कि पहाड़ी, कटे छटे और पथरीले जो भूभाग हैं ये मध्यम से कम वर्षा यहाँ पर होती है, यहाँ पर छिछली और कम उपजाऊ मिट्टी है, तो इस वजह से इन सब चीज़ों ने यहाँ की जनसंख्या घनत्व को प्रभावित किया है। वहीं जो गंगा के मैदानी राज्य हैं, मैदानी राज्यों में उपजाऊ मिट्टी है, उपजाऊ मिट्टी होने की वजह से वहां पर कृषि कार्य आसानी से संपन्न किया जा सकता है। इस वजह से गंगा के मैदानों में जनसंख्या का जो घनत्व है वो सर्वाधिक है। वहीं उत्तरी मैदानी भाग और दक्षिण में जो केरल राज्य है इसका जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है। इसका रीजन ये है क्योंकि यहाँ पर समतल मैदान है, उपजाऊ मिट्टी पाई जाती है और पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है।
देखिए, समतल मैदान और उपजाऊ मिट्टी, ये सब चीज़ें खेती के लिए आदर्श दशाएं प्रस्तुत करते हैं, क्योंकि ऐसे स्थानों पर खेती करना आसान होता है, उद्योग धंधे स्थापित करना आसान होता है, परिवहन तंत्र का विकास करना आसान होता है। इसी वजह से समतल मैदान और उपजाऊ मिट्टी वाले इलाकों में सबसे ज़्यादा सघन जनसंख्या पाई जाती है। केरल के जनसंख्या घनत्व की बात करें तो केरल में एक वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में 860 व्यक्ति निवास करते हैं। यहाँ पर नोट के रूप में कुछ चीज़ें बताई गई हैं कि आंध्र प्रदेश के पुनर्गठन के बाद 2 जून 2014 को तेलंगाना जो है भारत का उनतीसवां राज्य बना है। यहाँ पर नोट में फिर से बताया गया है कि 5 अगस्त 2019 को जम्मू और कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में डिवाइड कर दिया गया। इसमें जम्मू और कश्मीर और लद्दाख में इसको डिवाइड कर दिया गया है। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं 2011 तक भारत में कितने राज्य थे? 2011 तक भारत में 28 राज्य थे, लेकिन अभी वर्तमान में 29 राज्य हैं। तो 2011 तक 28 राज्य थे, तो उस समय के हिसाब से 28 राज्यों की जो सेंसस है वही काउंट किया गया है। जो नवीनतम आपके राज्य बने हैं या नवीनतम आपके यूटीज बने हैं उनके बारे में अलग से आंकड़े भी नहीं आए हैं। अभी जो नवीनतम आपकी जनगणना होगी उसमें ये सब चीज़ें शामिल कर ली जाएंगी। उसमें आपका तेलंगाना भी शामिल कर लिया जाएगा और जम्मू और कश्मीर और लद्दाख जो यूटी है इसको भी शामिल करके इन दोनों के अलग अलग आंकड़े प्रस्तुत किए जाएंगे। जनसंख्या वृद्धि एवं जनसंख्या परिवर्तन की प्रक्रिया, यानी population growth and process of population change. जैसा कि आप लोग जानते हैं जनसंख्या एक परिवर्तनशील प्रक्रिया है, क्योंकि लोग जन्म लेते हैं, मरते हैं, तो जनसंख्या जो है एक जैसी नहीं रहती है बल्कि परिवर्तित होती रहती है। आबादी की संख्या, वितरण और संगठन में लगातार परिवर्तन होता रहता है, यानी आबादी की जो Population संख्या है उसके वितरण में, उसके संगठन में, संगठन का मतलब महिला जो महिला पुरुष का जो अनुपात है उसमें लगातार परिवर्तन होता रहता है। और यह परिवर्तन जो है तीन प्रक्रियाओं के फलस्वरूप होता है। ये तीन प्रक्रियाएं कौन कौन सी हैं? जन्म है, मृत्यु है, प्रवास है। इनके आपसी संयोजन की वजह से जनसंख्या में लगातार परिवर्तन होता रहता है। सबसे पहले यहाँ पे बात की गई जनसंख्या वृद्धि की, यानी Population ग्रोथ की। देखिए, जनसंख्या वृद्धि का अर्थ होता है किसी विशेष समय अंतराल में, जैसे कि 10 वर्षों के भीतर किसी देश या राज्य के निवासियों की संख्या में परिवर्तन को जनसंख्या वृद्धि के संदर्भ में देखा जाता है। और इस प्रकार के जो परिवर्तन होते हैं इनको दो प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। पहला है निरपेक्ष वृद्धि और दूसरा है प्रतिवर्ष होने वाला प्रस्तुत परिवर्तन के द्वारा। तो सबसे पहले जानेंगे निरपेक्ष वृद्धि क्या होती है। देखिए, प्रत्येक वर्ष या फिर एक दशक में बड़ी जनसंख्या कुल संख्या में वृद्धि का परिमाण है। पहले की जनसंख्या, जैसे हमने मान लिया 2001 की जनसंख्या, इसको हम अगर बाद की जनसंख्या से इसको घटा देंगे तो हमें निरपेक्ष वृद्धि प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर 2001 की जनसंख्या जो है उसको 2011 की जनसंख्या से घटाया गया है। तो हम मान लेते हैं कि एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझा रहा हूं कि 2001 में 100 लोग थे, 2001 में 100 लोगों की आबादी थी और 2011 तक आते आते ये आबादी 120 की हो गई। अगर हमें निरपेक्ष वृद्धि निकालनी है तो हम क्या करेंगे, 2011 की जो Population है इसको 2001 की Population को घटा देंगे। तो आप जब इसको घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, 20 आ जाएगा। यानी कि कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर 20 व्यक्तियों की निरपेक्ष वृद्धि हुई है।
वहीं जनसंख्या की जो वृद्धि दर है इसका अध्ययन प्रतिवर्ष प्रतिशत में किया जाता है। जैसे प्रतिवर्ष दो प्रतिशत वृद्धि का मतलब यह है कि किसी दिए हुए वर्ष में जो मूल जनसंख्या है उसमें प्रत्येक सौ व्यक्तियों पर दो व्यक्तियों की वृद्धि हो रही है और इसे वार्षिक वृद्धि दर भी कहा जाता है। इसको भी मैं उदाहरण से समझाता हूं। देखिए, जैसे मान लेते हैं कि 2001 में 100 व्यक्ति थे, जैसा कि भी हमने बताया, और यहां पर दिया गया दो प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, तो 100 का अगर दो प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आएगा, दो आएगा। तो हम मानते हैं कि एक साल में, यानी कि एक साल में दो प्रतिशत की यहाँ पे वृद्धि हो रही है, तो 2001 से जब 2002 में जाएंगे तो कितने व्यक्ति हो जाएंगे, दो प्रतिशत की वृद्धि से यहाँ पर हो जाएंगे 102 व्यक्ति, है ना। अब देखिए यहाँ पर एक चार्ट दिया गया, पहले इस चार्ट को समझ लेते हैं, फिर हम यहाँ पर फिर से आते हैं। यहाँ पर भारत की जनसंख्या वृद्धि दर का चार्ट दिया गया है जिसमें उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 2011 तक के आंकड़े दिए गए हैं और यहाँ पर 10 की वृद्धि दर दिखाई गई है। तो उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर इकसठ के बीच में जो वृद्धि दर है वो इक्कीस दशमलव छह चार प्रतिशत है। फिर यहाँ पर उन्नीस सौ इकसठ से लेकर इकहत्तर के बीच में चौबीस दशमलव आठ फीसद है। इकहत्तर से इक्यासी के बीच में जो दस की वृद्धि दर है वो चौबीस दशमलव छह छह फीसद है। इसके बाद इक्यासी से इक्यानवे के बीच में आप लोग देखेंगे जो आपकी दस की वृद्धि दर है इसमें कमी आना स्टार्ट हो जाती है। अब यह है तेईस दशमलव आठ सात प्रतिशत। फिर आगे आप देखेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर दो हज़ार एक के बीच में हमारी जो दस की वृद्धि दर है इक्कीस दशमलव पांच चार प्रतिशत है। आगे फिर यहाँ पर आप देखेंगे दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार ग्यारह के बीच में हमारी जो दस की वृद्धि दर है वो सत्रह दशमलव छह चार फीसद है। अब देखिए आपके मन में यहाँ पर एक सवाल आएगा कि सर इस चार्ट में तो जो हमारी वृद्धि दर है वो लगातार कम हो रही है, लेकिन जनसंख्या जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है, ये क्या लॉजिक है? ये आपके मन में प्रश्न आएगा। अब देखिए इस चीज का जो जवाब है वो गणितीय जवाब है। अगर आप गणित की संक्रिया से समझेंगे तो आसानी से चीजें समझ में आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे मान लेते हैं कि दो हज़ार एक में यहाँ पर कितने व्यक्ति थे, सौ व्यक्ति थे, और यहाँ पर जो वार्षिक वृद्धि दर है वो दस प्रतिशत की है, ठीक है। तो सौ का दस प्रतिशत कितना होगा, सौ का दस प्रतिशत होगा दस। तो दो हज़ार एक से जब दो हज़ार दो में जाएंगे तो जनसंख्या हमारी कितनी हो गई, एक सौ दस हो गई। यहां तक बात क्लियर है। अब हम फिर से मानते हैं कि दो हज़ार दो से लेकर तीन के बीच में जो वार्षिक वृद्धि दर है ये फिर से दस प्रतिशत की है। तो जब एक सौ दस का आप दस प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह आएगा। तो अब एक सौ दस में ग्यारह ऐड कर देंगे तो दो हज़ार तीन में हमारी जनसंख्या कितनी हो जाएगी, दो हज़ार तीन में जनसंख्या हो जाएगी हमारी एक सौ इक्कीस हो जाएगी। यहां तक बात क्लियर है। अब देखिए आगे फिर से हम बढ़ते हैं। अब देखिए एक सौ इक्कीस निकल कर आ गया। अब एक सौ इक्कीस में फिर से हम ये मान लेते हैं कि यहाँ पर आगे जो वार्षिक वृद्धि दर है ये दस प्रतिशत की है, यानी दो हज़ार चार तक आते आते जो जनसंख्या होगी वो फिर से दस प्रतिशत की दर से बढ़ जाएगी। तो हम यहाँ क्या क्या करेंगे, एक सौ इक्कीस का दस प्रतिशत निकालेंगे। तो एक सौ इक्कीस का जो दस प्रतिशत होगा वो बारह दशमलव एक होगा, बारह दशमलव एक जो है इसका दस प्रतिशत होगा। तो जब आप दो हज़ार तीन की जनसंख्या में दस प्रतिशत की वार्षिक वृद्धि दर दिखाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पर यहाँ Population हो जाएगी आपकी एक सौ तैंतीस दशमलव एक। अब हम यहाँ पर मान लेते हैं कि आपकी जो वार्षिक वृद्धि दर है ये कम हो जाती है, ये हो जाती है कितनी, पांच प्रतिशत की रह जाती है। यानी कि दो हज़ार चार से लेकर जब हम पांच, दो हज़ार पांच में जाएंगे तो यहाँ पर हमारी जो वार्षिक वृद्धि दर है ये कम हो गई।
अब देखिए वार्षिक वृद्धि दर कम तो हो गई है, लेकिन यहाँ पर जो मूल जनसंख्या ये तो बढ़ गई। अब हम यहाँ पर एक सौ तैंतीस दशमलव एक का पांच प्रतिशत निकाल रहे हैं, तो जब एक सौ तैंतीस दशमलव पांच एक का एक का जो है पांच प्रतिशत हम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, इसका आ जाएगा छह दशमलव छह पांच आ जाएगा, है ना। तो जब आप दो हज़ार पांच में इसको जब लिखेंगे तो दो हज़ार पांच में कैसे लिखेंगे, एक सौ तैंतीस दशमलव एक का पांच प्रतिशत, यानी ये इसमें ऐड कर देंगे तो यहां पर आपकी Population कितनी हो जाएगी, यहां पे Population आपकी हो जाएगी एक सौ उनतालीस दशमलव सात पांच। तो लॉजिक आप समझ गए होंगे। देखिए वृद्धि दर का मतलब ये होता है कि वृद्धि दर अगर कम भी हो जाएगी तो क्या होता है, जो पिछले दशक की या पिछले वार्षिक वर्ष की जो जनगणना है, जनगणना के जो आंकड़े हैं वहां पर हम लगा रहे हैं, तो चाहे वो ज्यादा हो वृद्धि दर या कम हो, लेकिन हम चूंकि जो लास्ट ईयर का जो लास्ट आंकड़ा होता है वहां पर हम वृद्धि दर ऐड करते हैं, इस वजह से जनसंख्या लगातार बढ़ती है, भले वृद्धि दर कितनी भी कम क्यों ना हो जाए। तो आपको ये लॉजिक क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे कि यहाँ पर लगातार हम क्या देख रहे हैं, जैसे हमने दो हज़ार एक को यहाँ पर आधार वर्ष माना और दो हज़ार दो में हम इसको यहाँ पर काउंट कर रहे हैं, तो दो हज़ार एक से दो हज़ार दो तक जो वार्षिक वृद्धि दर दस प्रतिशत की रही है, तो यहाँ पर हम दो हज़ार की जो जनसंख्या है इसका दस प्रतिशत जब निकालेंगे तो दस आ जाएगा, ठीक है। तो दो हज़ार दो में कितनी Population होगी, एक सौ दस की हो गई। अब दो हज़ार दो से लेकर तीन में यहाँ पर फिर से दस प्रतिशत की ग्रोथ हो रही है, तो एक सौ दस का जब दस प्रतिशत निकालेंगे तो ग्यारह आ जाएगा। तो यहाँ पर दो हज़ार तीन में कितनी Population होगी, एक सौ इक्कीस की हो गई। अब फिर से हमने दो हज़ार तीन से चार में गए तो यहाँ पर कितनी ग्रोथ हो रही है, दस प्रतिशत की ग्रोथ हो रही है। तो दो, दो, दो हज़ार तीन की Population एक सौ इक्कीस, इसका जब दस प्रतिशत निकालेंगे तो बारह दशमलव एक आ रहा है। जब आप इसको इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको ऐड करने पर आपको मिल रहा है एक सौ तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत। अब हमने मान लिया दो हज़ार चार से पांच में जब जा रहे हैं तो आपकी जो वार्षिक वृद्धि दर है कम हो गई है, पांच प्रतिशत की हो गई है। तो हम जब एक सौ तैंतीस दशमलव एक का पांच प्रतिशत जब निकालेंगे तो यहाँ पर आ रहा है छह दशमलव छह पांच। तो जब हम एक सौ तैंतीस दशमलव एक में छह दशमलव छह पांच को जोड़ देंगे तो यहाँ पर आपकी Population आ रही है एक सौ उनतालीस दशमलव सात पांच आ रही है। यानी कहने का मतलब यह है कि भले आपकी जो वृद्धि दर है भले कम हो जाए, लेकिन चूंकि हम लोग पिछली जो जनगणना होती है, पिछली जनगणना के जो आंकड़े होते हैं, चाहे वो वार्षिक आधार पर हो या दस की आधार पर हो, हम उनमें वृद्धि दर को लगाते हैं, उनसे वृद्धि दर को कंपेयर करते हैं। इसी वजह से हमारी जो वृद्धि दर है वो भले कम हो रही हो, लेकिन जनगणना के आधार पर जो जनसंख्या होती है वो लगातार बढ़ती जाती है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। मैथमेटिकली मैंने यहाँ पर आपको समझा दिया है, क्योंकि कई अभ्यर्थियों के मन में होता है कि सर हमारी जो दस की वृद्धि दर है कम हो रही है लेकिन Population बढ़ रही है। वो Population बढ़ने का रीजन मैंने यहाँ पर आपको मैथमेटिकली आपको बता दिया है। भारत की आबादी उन्नीस सौ इक्यावन में छत्तीस सौ दस लाख से बढ़कर दो हज़ार ग्यारह में बारह हजार एक सौ लाख हो गई, यानी कि एक सौ इक्कीस करोड़ हो गई। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी तक जनसंख्या की जो वार्षिक वृद्धि दर है ये नियमित रूप से बढ़ रही थी, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन से इक्यासी तक जो वार्षिक वृद्धि दर है नियमित रूप से बढ़ रही है, लेकिन फिर उन्नीस सौ इक्यासी से वृद्धि दर धीरे धीरे कम होने लगी है। यहाँ पे फिर से वही चीज बताई गई है कि जब विशाल जनसंख्या में कम वार्षिक दर लगाया जाता है तब इसमें निरपेक्ष वृद्धि बहुत अधिक होती है। यानी जब दस करोड़ जनसंख्या में न्यूनतम दर से भी वृद्धि दर होती है तब भी जुड़ने वाले लोगों की कुल संख्या बहुत ज्यादा होती है। यानी कहने का मतलब यह है कि दस करोड़ की अगर मान लेते हैं जनसंख्या है, उसमें अगर हम न्यूनतम दर से भी वृद्धि लगाते हैं तो भी उसमें जो लोग ऐड होंगे उनकी संख्या बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो लगातार जनसंख्या हमें बढ़ती हुई दिखाई देगी।
वृद्धि दर में कमी जन्म दर नियंत्रण के लिए किए जा रहे प्रयासों की सफलता को प्रदर्शित करता है। यानी कि जो आपकी वृद्धि दर है, ग्रोथ रेट है, इसमें कमी अगर हो रही है तो इसका मतलब ये है कि जो आपने जन्म दर को कंट्रोल कर लिया है, जन्म दर नियंत्रित कर लिया है, इसी वजह से वृद्धि दर में कमी आ रही है। इसके बावजूद भी जनसंख्या की जो वृद्धि है जारी रहती है। जनसंख्या की वृद्धि जारी इसलिए रहती है क्योंकि हम पिछले वर्ष का या पिछले दशक का जो आंकड़ा होता है वहां पर वृद्धि दर उससे कंपेयर करते हैं, उससे उसमें लगाते हैं। इसी वजह से जनसंख्या जो है लगातार हमें बढ़ती हुई दिखाई देती है, जबकि वृद्धि दर कम होती दिखाई देती है। जनसंख्या वृद्धि या परिवर्तन की प्रक्रिया, यानी प्रोसेस ऑफ Population ग्रोथ या चेंज। देखिए, जैसा कि हम लोग पढ़ चुके हैं कि जनसंख्या में जो भी परिवर्तन होते हैं उन परिवर्तन के लिए तीन प्रक्रियाएं जिम्मेदार हैं, जिसमें जन्म है, जन्म दर है, मृत्यु दर है और प्रवास है। तो जन्म दर और मृत्यु दर के बीच का जो अंतर होता है इसे जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि दर कहा जाता है, प्राकृतिक वृद्धि कहा जाता है। यहाँ पर जन्म दर के बारे में बताया गया है कि एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में जितने जीवित बच्चों का जन्म होता है उसे जन्म दर कहा जाता है। ध्यान देना, एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में यानी एक हजार व्यक्तियों में जितने जीवित बच्चों का जन्म हो रहा है वो जन्म दर कहलाएगी। भारत की अगर हम बात करें तो भारत में हमेशा जन्म दर जो है ये मृत्यु दर से अधिक रही है। वहीं एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में मरने वालों की संख्या को मृत्यु दर कहा जाता है, यानी एक वर्ष में प्रति हजार व्यक्तियों में जितने लोगों की मृत्यु हो रही है उसे मृत्यु दर कहा जाता है। देखिए, भारत में क्या हुआ, भारत में जब आज़ादी के बाद लगातार स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार हुआ है, लगातार जो आपकी स्वास्थ्य सेवाएं हैं उनमें सुधार हुआ है, गवर्नमेंट ने मेडिकल फैसिलिटी वगैरह के लिए काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया है। इस वजह से हमारे यहाँ जो मृत्यु दर है उसमें गिरावट आई है। हालांकि जन्म दर हमारे यहाँ अभी भी उच्च बनी हुई है। इसी वजह से भारत की जो जनसंख्या है वो लगातार आगे बढ़ती जा रही है। तो मृत्यु दर में तेज गिरावट भारत की जनसंख्या में वृद्धि दर का मुख्य कारण है। 1980 तक उच्च जन्म दर और मृत्यु दर में लगातार गिरावट के कारण जनसंख्या वृद्धि दर अधिक हो गई। लेकिन उन्नीस सौ इक्यासी से धीरे धीरे जन्म दर में भी गिरावट आनी शुरू हुई, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या वृद्धि दर में भी गिरावट आई है। यहाँ पे प्रवास के बारे में बताया गया कि लोगों का एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चले जाने को प्रवास या फिर माइग्रेशन कहते हैं। प्रवास दो प्रकार का होता है, आंतरिक या फिर अंतर्राष्ट्रीय। आंतरिक प्रवास जो है देश के भीतर ही होता है और अंतर्राष्ट्रीय प्रवास जो है ये देशों के बीच में होता है। आंतरिक प्रवास जो है इससे जनसंख्या के आकार में कोई परिवर्तन नहीं आता है, लेकिन ये एक देश के भीतर जनसंख्या के वितरण को प्रभावित कर देता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल दिल्ली और बिहार की बात करें तो बिहार के अधिकांश लोग दिल्ली साइड में आकर जॉब करते हैं। तो इससे क्या हुआ कि बिहार में जो लोगों का वितरण है वो कम हो गया, लेकिन दिल्ली का जो लोगों का वितरण है वो बढ़ गया। तो जो आंतरिक प्रवास है इससे जनसंख्या के आकार में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। भारत की जनसंख्या तो उतनी बनी हुई है, लेकिन चूंकि एक राज्य से दूसरे राज्य में लोग चलकर जा रहे हैं, जॉब के लिए जा रहे हैं, इस वजह से जनसंख्या का जो वितरण है ये प्रभावित हुआ है। भारत में अधिकतर जो प्रवास होता है ये ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों की ओर होता है। इसका रीजन क्या है, क्योंकि ग्रामीण ग्रामीण जो एरिया है यानी जो आपके रूरल एरिया है वहां पर बुनियादी सुविधाओं का अभाव है, यानी कि जो आपकी शिक्षा है, स्वास्थ्य सुविधाएं हैं या फिर रोजगार के जो साधन है उनका अभाव है। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये अपकर्षण के कारक हैं, जिसकी वजह से लोग गांव छोड़ने को मजबूर हैं। क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में अपकर्षण यानी पुश फैक्टर प्रभावी होते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें हैं ही नहीं, तो ये सब चीज़ें हैं ही नहीं तो लोगों को मजबूर किया जाता है कि कैसे भी करके गांव छोड़ें और शहरों की ओर पलायन करें, ताकि अपनी वो रोजगार, आजीविका, अपनी बेहतर शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ उठा सकें।
ये ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी और बेरोजगारी की प्रतिकूल अवस्थाएं हैं और नगर का जो अभिकर्षण है, पुल फैक्टर, देखिए नगर में हर चीज़ उपलब्ध होती है, नगर में जो रोजगार भी है, शिक्षा भी है, स्वास्थ्य सुविधाएं भी हैं और फ्यूचर की प्लानिंग भी है। तो नगर में ये सब कारक क्या होते हैं, ये प्रभावकारी कारक होते हैं, अभिकर्षण कारक होते हैं। तो ये ग्रामीण जनता को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, खींचते हैं। तो नगर का जो अभिकर्षण प्रभाव है ये रोजगार में वृद्धि और अच्छे जीवन स्तर को दर्शाता है। इसी वजह से हमारे यहाँ अधिकांश पलायन जो है ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों की ओर होता है। प्रवास केवल जनसंख्या के आकार को ही प्रभावित नहीं करता है, बल्कि उम्र और लिंग के दृष्टिकोण से नगरीय और ग्रामीण जनसंख्या की संरचना जो है इसको भी परिवर्तित करता है। जैसे उन्नीस सौ इक्यावन में कुल जनसंख्या की सत्तर दशमलव दो नौ प्रतिशत नगर जनसंख्या जो थी वो नगरीय जनसंख्या थी, जबकि 2011 तक आते आते हमारे यहाँ पर जो अर्बन जनसंख्या है उसका Population कितना हो गया, इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत हो गया। यानी 2011 के जो सेंसस हैं उनके अकॉर्डिंग हमारे यहाँ जो भारत में जो अर्बन जनसंख्या, अर्बन Population है वो इकतीस दशमलव एक छह फीसद है। एक दशक यानी 2001 से 2011 के भीतर जो आपके 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगर थे इनकी संख्या भी बढ़कर 35 से अब तिरपन हो गई है। यानी 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग हमारे देश में जो 10 लाख से अधिक आबादी वाले जो नगर हैं उनकी संख्या अब तिरपन से ऊपर हो गई है। आगे यहाँ पर आयु संरचना के बारे में बताया गया है। देखिए किसी देश में जो जनसंख्या की आयु संरचना है ये वहां के विभिन्न आयु समूहों के लोगों की संख्या को बताता है। देखिए एक व्यक्ति की जो आयु है ये उसकी इच्छा को, खरीदारी को, काम करने की क्षमता को पर्याप्त रूप से प्रभावित करती है। ये डिपेंड करता है कि व्यक्ति की आयु क्या है, तो आयु से उसकी इच्छा, जैसे अगर हम बच्चे की बात करें तो जो आपके दो से लेकर दस साल के बीच में बच्चे होते हैं उनकी इच्छा क्या होती है, खिलौनों की इच्छा होती है, है ना, खाने पीने की इच्छा होती है, तो उनकी नीड अलग है। तो जो आयु है, आयु समूह है, वो व्यक्ति की इच्छा को, खरीदारी को और उनकी जो काम करने का तरीका है उन सबको प्रभावित करता है। अब जैसे बच्चे हैं, बच्चे तो कोई काम करते नहीं है, तो बच्चे क्या डिपेंड है, अपने माता पिता पे डिपेंड है। परिणाम स्वरूप बच्चे, वयस्क और वृद्धों की संख्या और प्रतिशत किसी भी क्षेत्र के आबादी के सामाजिक और आर्थिक ढांचे को निर्धारक होती है। यानी कि किसी भी क्षेत्र में कितने वयस्क हैं, कितने वृद्ध हैं, कितने बच्चे हैं, ये सभी चीज़ें जो हैं किसी देश की आबादी का जो सामाजिक और आर्थिक ढांचा है इसकी निर्धारक होती हैं। देखिए जिस देश के पास यंग Population बहुत ज़्यादा होती है वो देश भविष्य में बहुत ज़्यादा तरक्की करता है, और ऐसा देश जिसके पास यंग Population की कमी है और वृद्धों की संख्या लगातार बढ़ रही है तो आने वाले फ्यूचर में क्या होगा, उसकी जो सामाजिक और आर्थिक प्रगति है वो रुक जाएगी, क्योंकि वृद्ध लोग जो हैं वो कार्यशील नहीं होते हैं, वृद्ध लोग जो हैं बिल्कुल रिटायर माने जाते हैं। तो यहाँ पे बच्चों की बात करते हैं तो बच्चों में सामान्यतः पंद्रह वर्ष से कम के बच्चे आते हैं। देखिए बच्चे जो हैं आर्थिक रूप से उत्पादनशील नहीं होते हैं और इनको भोजन, वस्त्र और स्वास्थ्य संबंधी जो सुविधाएं हैं इन्हें उपलब्ध कराने की आवश्यकता होती है। और बच्चे जो होते हैं सामान्यतः अपने पेरेंट्स पर डिपेंड होते हैं, गार्जियन पर डिपेंड होते हैं।
इसके बाद आ जाती हैं वयस्क। तो वयस्क में जो है पंद्रह से लेकर उनसठ वर्ष के समूह को हमारे यहाँ रखा गया है। ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील होते हैं और जैविक रूप से प्रजननशील होते हैं और यह जनसंख्या का कार्यशील वर्ग माना गया है। देखिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है, जो आपके विश्व स्तर की जो वयस्क वर्ग है उसमें जो वयस्कता का जो रखा गया है पैमाना वो पंद्रह से चौंसठ वर्ष रखा गया है। लेकिन 2011 के सेंसस में हमारे भारत सरकार ने हमारे यहाँ वयस्क होने का जो पैमाना रखा है, जो वयस्क जो कार्यशील वर्ग का पैमाना रखा है वो पंद्रह से उनसठ वर्ष रखा है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ये नहीं सोचना है कि यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। यहाँ पे गलत नहीं लिखा हुआ है। हमारे देश में जो कार्यशील जनसंख्या का पैमाना है वो पंद्रह से उनसठ वर्ष माना गया है, जबकि जो आपका डब्ल्यू एच ओ वगैरह है या फिर अंतर्राष्ट्रीय अन्य जो संस्थाएं हैं वहां पर जो कार्यशील जनसंख्या का पैमाना है पंद्रह से चौंसठ वर्ष माना गया है। तो आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। तो पंद्रह से उनसठ वर्ष की जो जनसंख्या है कार्यशील जनसंख्या होती है, यानी कि ये उत्पादक लोग होते हैं। इसके बाद आ जाते हैं वृद्ध लोग, यानी उनसठ वर्ष से अधिक की आयु के जो लोग हैं उन्हें वृद्ध माना जाता है। यहाँ पे मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, हमारे यहाँ जो पैमाना माना गया है पंद्रह से उनसठ वर्ष का कार्यशील जनसंख्या का माना गया है और उनसठ वर्ष से अधिक की जनसंख्या को हमने वृद्ध माना है। भारत की बात हो रही है। तो ये उनसठ वर्ष से अधिक के जो लोग हैं ये आर्थिक रूप से उत्पादनशील हो भी सकते हैं या फिर अवकाश प्राप्त हो सकते हैं, क्योंकि मोस्टली रिटायरमेंट होना स्टार्ट हो जाता है। तो हो सकता है कुछ कुछ लोग काम भी कर रहे हो या फिर हो सकता है कुछ लोगों ने रिटायरमेंट कर लिया हो। देखिए इनके बारे में बताया गया कि ये स्वैच्छिक रूप से कार्य कर सकते हैं, लेकिन भर्ती प्रक्रिया के दौरान इनकी नियुक्ति नहीं होती है, यानी इनके लिए कोई स्पेशल वैकेंसी नहीं आती है। अगर ये चाहें, इनके शरीर में अगर क्षमता है, दम है, तो अपनी स्वेच्छा से कहीं ये काम कर सकते हैं। तो बच्चों और वृद्धों का प्रतिशत जो है जनसंख्या के आश्रित अनुपात को प्रभावित करता है। देखिए किसी भी देश में अगर बच्चों और वृद्धों की संख्या ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या है, जो डिपेंड जनसंख्या उसकी संख्या ज़्यादा है, क्योंकि ये समूह जो होते हैं ये उत्पादक नहीं होते हैं, निर्भर होते हैं अपने पेरेंट्स पर, अपने जो भी गार्जियन है, अपने जो बाल बच्चे हैं उन पर ही निर्भर होते हैं। आगे यहाँ पर लिंग अनुपात की बात की गई है, सेक्स रेशियो की बात की गई है। तो प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को लिंग अनुपात कहा जाता है, यानी कि प्रति एक हज़ार पुरुषों पर कितने महिलाएं हैं इसको लिंग अनुपात कहा जाता है। और यह किसी दिए गए समय में समाज में पुरुषों और महिलाओं के बीच समानता की सीमा मापने के लिए एक महत्वपूर्ण सामाजिक सूचक है। यानी इससे हमें ये बात भी निकल कर आती है कि एक समाज में पुरुषों और महिलाओं के बीच में कितनी समानता है, ये भी हमें देखने को मिलता है। यानी कि ये एक महत्वपूर्ण सामाजिक सूचक भी है। जैसे हमारे यहाँ दो हज़ार ग्यारह की जनगणना हुई है उसके अनुसार भारत का लिंगानुपात नौ सैंतालीस है। यानी कहने का मतलब यह है कि हमारे यहाँ प्रति एक हज़ार पुरुषों पर नौ सैंतालीस महिलाएं हैं, यानी हमारे यहाँ लिंगानुपात जो है कम है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य जो है केरल है। केरल में एक हज़ार पुरुषों पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं हैं। सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य जो है हरियाणा है। हरियाणा में एक हज़ार पुरुषों पर मात्र आठ सौ उनासी महिलाएं हैं। वहीं पुदुचेरी की बात करें तो पुदुचेरी में प्रति एक हज़ार पर एक हज़ार सैंतीस है, जबकि दिल्ली में प्रति एक हज़ार पर आठ सौ अड़सठ है। देखिए एक बात मैं यहाँ पर स्पष्ट कर दूं, दिल्ली आपका एक पूर्ण राज्य नहीं है, दिल्ली एक यूनियन टेरिटरीज है।
इसी वजह से हरियाणा का यहाँ पर नंबर आएगा। कुछ लोगों के मन में होगा कि सर दिल्ली का तो और भी कम है, दिल्ली तो राज्य है, दिल्ली राज्य नहीं है, दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो इस वजह से मैं यहाँ बात स्पष्ट कर दे रहा हूँ ताकि लोगों के मन में कोई कंफ्यूजन ना हो। हरियाणा एक पूर्ण राज्य है जबकि दिल्ली एक पूर्ण राज्य नहीं है। इसी वजह से हमने सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा माना है, ना कि दिल्ली। इसके बाद है साक्षरता दर इन लिटरेसी रेट्स। देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार एक व्यक्ति जिसकी आयु सात वर्ष या फिर उससे अधिक है और जो किसी भी भाषा को समझकर लिख या पढ़ सकता है उसे साक्षर की श्रेणी में रखा जाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि हमारे यहाँ कोई भी व्यक्ति सात साल से ऊपर जो है वो अगर किसी भी भाषा को समझकर लिख या पढ़ सकता है तो उसे हमें हम लोग लिटरेट या साक्षर मानते हैं। उसे भारत सरकार लिटरेट या फिर साक्षर मानती है। 2011 की जनगणना के अनुसार देश की जो साक्षरता दर है चौहत्तर दशमलव जीरो चार फीसद है। यानी हमारे यहाँ हंड्रेड फीसद आबादी में से चौहत्तर दशमलव जीरो चार फीसद आबादी जो है वो साक्षर है, जिसमें पुरुषों की साक्षरता दर काफी ज्यादा है। यानी हमारे यहाँ पुरुषों की साक्षरता दर जो है बयासी दशमलव एक चार प्रतिशत है, जबकि महिलाओं की साक्षरता दर ये अभी भी काफी कम है। यानी हमारे यहाँ सौ फीसद महिलाओं में से मात्र पैंसठ दशमलव चार छह फीसद महिलाएं ही साक्षर हैं। व्यावसायिक संरचना, देखिए विभिन्न प्रकार के व्यवसायों के अनुसार किए गए जनसंख्या के वितरण को व्यावसायिक संरचना कहा गया है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं व्यवसायों को तीन श्रेणियों में डिवाइड किया जाता है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो प्राथमिक क्रियाकलापों में कृषि, पशुपालन, वृक्षारोपण, मछली पालन, खनन आदि की क्रियाएं यानी जमीन से जुड़ी हुई जो इतने सारे क्रियाकलाप हैं वो सब इसमें आ जाते हैं। द्वितीयक क्रियाकलापों में जो प्राथमिक आपके उत्पाद हैं उनको प्रसंस्कृत किया जाता है। तो द्वितीयक क्रियाकलापों में उत्पादन करने वाले उद्योग, भवन और निर्माण कार्य आ जाते हैं। वहीं तृतीयक जो तृतीयक क्रियाकलाप होते हैं इनमें परिवहन, संचार, वाणिज्य, प्रशासन और सेवाएं आ जाती हैं जो कि द्वितीयक और प्राथमिक क्षेत्र को दी जाती हैं। तो तृतीयक क्रियाकलापों में ये सब आ जाते हैं। तो भारत की जनसंख्या की अगर हम बात करें तो हमारी देश की जनसंख्या अभी भी कृषि कार्य पर बहुत ज़्यादा डिपेंड है, यानी हमारे यहाँ प्राथमिक सेक्टर में लोग बहुत ज़्यादा संलग्न हैं। यहाँ पर एक चीज़ बताई गई है जो आपके विकसित देश हैं, विकसित देशों की जो अधिकांश आबादी है वो सेकेंडरी और टर्शियरी जो सेक्टर है, द्वितीयक और तृतीयक जो सेक्टर है उसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होता है। जबकि जो विकासशील देश होते हैं, विकासशील देशों की जनसंख्या जो होती है वो प्राथमिक क्रियाकलापों में बहुत ज़्यादा कार्यरत होती है। तो यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि विकसित देशों में द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलापों में कार्य करने वाले लोगों की संख्या का अनुपात अधिक होता है, जबकि विकासशील देशों में प्राथमिक क्रियाकलापों में कार्यरत लोगों का अनुपात अधिक होता है। जैसे भारत की हम बात करें तो भारत में कुल जनसंख्या का सत्तावन दशमलव तीन फीसद भाग जो है ये प्राथमिक क्षेत्र में यानी प्राइमरी सेक्टर में कार्यरत है। वहीं हमारे यहाँ द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों की बात करें तो द्वितीयक सेक्टर में हमारे यहाँ प्राथमिक जो द्वितीयक सेक्टर है उसमें हमारे यहाँ जो जनसंख्या का रेशियो है वो चौबीस दशमलव तीन फीसद है, जबकि तृतीयक सेक्टर में हमारे यहाँ अठारह दशमलव चार फीसद लोग इन्वॉल्व हैं।
आगे यहाँ पर स्वास्थ्य की बात की गई है। तो देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं और मैंने आपको बताया भी था कि आज़ादी के बाद लगातार सरकार ने स्वास्थ्य सेवा में सुधार किया है। मृत्यु दर की बात करें, मृत्यु दर जो उन्नीस सौ इक्यावन में प्रति हज़ार पच्चीस थी, दो हज़ार ग्यारह की सेंसस के टाइम पर ये घटकर प्रति हज़ार सात दशमलव दो रह गई है। यानी अब हमारे यहाँ एक हज़ार की जनसंख्या पर सात दशमलव दो लोगों की मृत्यु होती है। ये दो हज़ार ग्यारह के सेंसस ऐसा कह रहा है। औसत आयु यानी जो एवरेज आयु एक व्यक्ति अपने जीवन काल में औसत रूप से जीवित रहता है उसे औसत आयु कहा जा, कही जाती है। तो औसत आयु जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में छत्तीस दशमलव सात वर्ष थी, ये बढ़कर दो हज़ार बारह में कितनी हो गई है? सड़सठ दशमलव नौ वर्ष हो गई है। महत्वपूर्ण सुधार बहुत से कारकों जैसे कि जन स्वास्थ्य, संक्रामक बीमारियों से बचाव और रोगों के इलाज में आधुनिक तकनीकों के प्रयोग के परिणामस्वरूप ये सब हमें रिजल्ट निकलकर सामने आए हैं। इस वजह से हमारे यहाँ क्या हुआ है, हमारे यहाँ मृत्यु दर घटी है और औसत आयु बढ़ी है। इन सब के बावजूद भी हमारे देश में अभी भी आप लोग देखेंगे कि प्रति व्यक्ति जो कैलोरी की खपत है ये हमारे यहाँ जो अनुशंसित स्तर है इससे काफ़ी ज़्यादा कम है और हमारी जनसंख्या का एक बड़ा भाग अभी भी कुपोषण से प्रभावित है। इसके अलावा हमारे यहाँ जो पीने का पानी है और जो मूल स्वास्थ्य सुविधाएं हैं इनकी अभी भी ग्रामीण इलाकों में काफ़ी ज़्यादा कमी है। तो शुद्ध पीने का पानी और मूल स्वास्थ्य रक्षा सुविधाएं जो हैं ये ग्रामीण जनसंख्या के केवल एक तिहाई लोगों को ही अभी उपलब्ध हैं। देखिए, ये सभी आंकड़े जो हैं दो हज़ार ग्यारह के सेंसस से दिए गए हैं, क्योंकि अभी तक कोई लेटेस्ट सेंसस नहीं आया है तो दो हज़ार ग्यारह का सेंसस ही यहाँ पे चल रहा है। आगे यहाँ पर बात की गई किशोर जनसंख्या की। देखिए, किसी भी राष्ट्र को आगे ले जाने में सबसे महत्वपूर्ण जनसंख्या जो होती है किशोर जनसंख्या, यानी कोई भी राष्ट्र फ्यूचर में कितनी तरक्की करेगा वो डिपेंड करता है किशोरों पर, क्योंकि किशोर ही भविष्य के वयस्क होते हैं। अगर हम किशोरों की बात करें तो यह भारत की कुल जनसंख्या का पांचवा भाग है, यानी हमारे यहाँ जो किशोर हैं भारत की टोटल जो Population है उसका पांचवा भाग है। यानी कहने का मतलब यह है कि हमारे यहाँ हंड्रेड परसेंट Population में से बीस परसेंट Population केवल केवल किशोरों की है। देखिए, किशोर प्राय दस से लेकर उन्नीस की आयु वर्ग के होते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि भारत सरकार ने दस से लेकर उन्नीस वर्ष की आयु के जो बच्चे हैं उनको किशोर माना है और ये भविष्य के सबसे महत्वपूर्ण संसाधन होते हैं। लेकिन किशोरों पर भी अगर सरकार ध्यान नहीं देगी तो ये भविष्य के संसाधन नहीं बन पाएंगे। तो किशोरों के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकताएं बच्चों और वयस्कों से अधिक होती हैं, क्योंकि इनका इस समय में, इस एज में बॉडी ग्रोथ कर रहा होता है, तो इनको पोषक तत्वों की आवश्यकताएं जो होती हैं वो बच्चों से वयस्कों से बहुत ज़्यादा अधिक होती हैं। कुपोषण से इनका स्वास्थ्य खराब और विकास अवरोधित हो सकता है। यानी जो किशोर जो हैं कुपोषण से प्रभावित हैं, उनका स्वास्थ्य खराब है और उनका जो विकास है वो भी अवरुद्ध हो सकता है। इस वजह से हमें इन पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि ये भविष्य के संसाधन हैं। आगे यहाँ पर राष्ट्रीय जनसंख्या नीति, नेशनल Population पॉलिसी के बारे में बताया गया है। देखिए, सरकार लगातार प्रयास कर रही है कैसे भी करके जनसंख्या का जो जीवन स्तर है वो सुधरे, जनसंख्या में साक्षरता दर भी बढ़े, जनसंख्या की जो लाइफ स्टाइल है इसमें भी सुधार आए, मृत्यु दर कम हो और जन्म दर भी जो एक समय के बाद जाकर नियंत्रित हो जाए, जिससे कि हमारी आबादी बहुत ज़्यादा न बढ़ने पाए। तो परिवारों के आकार को सीमित रखकर एक व्यक्ति के स्वास्थ्य और कल्याण को सुधारा जा सकता है। और इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में एक व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम को प्रारंभ किया था।
देखिए, सरकार का मानना ये था कि समय के साथ साथ अगर हम लोग सजग नहीं होंगे तो देश की आबादी इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी, जो संसाधन है उनकी कमी होने लगेगी। तो ज़रूरी ये है कि समय के साथ साथ लोगों को सचेत किया जाए और लोगों को अवेयर किया जाए कि अगर आपके कम बच्चे हैं, सीमित परिवार हैं, तो आप अपने परिवार का ध्यान दे पाएंगे, अपने बच्चों की स्वास्थ्य पर, उनके जो है पढ़ाई लिखाई पर, उनके भोजन पर अच्छा खासा खर्च भी कर पाएंगे और इस वजह से बच्चे भी आगे चलकर आगे तरक्की कर पाएंगे। लेकिन अगर बड़ा, बड़ा परिवार है तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चों की शिक्षा पर भी बहुत कम खर्च कर पाएंगे, उनके स्वास्थ्य पर, उनके पोषण पर भी उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाएंगे। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में परिवार नियोजन कार्यक्रम स्टार्ट किया था। जैसा कि आपने लाइन सुनी होगी कि हम दो हमारे दो, वो इसी की लाइन है, इसी की पंच लाइन है, परिवार नियोजन कार्यक्रम की पंच लाइन है कि हम दो हमारे दो। इसके बाद आ जाती है राष्ट्रीय जनसंख्या नीति सन 2000 में आई है। तो राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 ये कई वर्षों के नियोजित प्रयासों का परिणाम है। देखिए, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति सन 2000 की जो है, इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ बताए गए हैं। जैसे 14 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं इनको निःशुल्क शिक्षा प्रदान करना, शिशु मृत्यु दर को प्रति 1000 में 30 से कम करना, व्यापक स्तर पर टीकारोधी बीमारियों से बच्चों को छुटकारा दिलाना, लड़कियों की शादी की उम्र को बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करना और परिवार नियोजन को एक जन केंद्रित कार्यक्रम बनाने के लिए नीतिगत ढांचा प्रदान करना। देखिए, काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारे यहाँ शिक्षा क्या है, एक मूलभूत अधिकार है, एक मूलभूत अधिकार शिक्षा है। जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं संविधान के अनुच्छेद इक्कीस ए के तहत शिक्षा जो है मूलभूत अधिकार है। उससे पहले हमारे यहाँ संविधान के डीपीएसपी के आर्टिकल 45 में भी इसके बारे में प्रावधान था। वहीं राष्ट्रीय जनसंख्या नीति सन 2000 में भी इसके बारे में कहा गया है कि 14 वर्ष से कम आयु के जो भी बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाएगी। तो ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए। कहीं भी अगर आप आंसर राइटिंग करेंगे, अगर इन सब चीज़ों को आप लिख देंगे तो आपके आंसर की प्रभावकारिता बढ़ जाएगी, आपको अतिरिक्त मार्क्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति सन 2000 में भी ये बात की गई है कि सन 14 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं इनको निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाए। वहीं इस जनसंख्या नीति में शिशु मृत्यु दर को प्रति 1000 में 30 से कम करने की भी बात की गई है। देखिए, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 और किशोर, तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर यह बात बताई गई है कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति में किशोर और किशोरियों को कैसे देखा गया है, उनके लिए क्या प्रावधान किए गए हैं, क्या-क्या बातें बोली गई हैं, वो सब बातें बताई गई हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति सन 2000 ने किशोर और किशोरियों की पहचान जनसंख्या के उस प्रमुख भाग के रूप में की है जिस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। पोषणिक आवश्यकताओं के अतिरिक्त इस नीति में अवांछित गर्भधारण और यौन संबंधों से प्रसारित बीमारियों से किशोर किशोरियों की सुरक्षा जैसी अन्य महत्वपूर्ण आवश्यकताओं पर भी जोर दिया गया है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो किशोर होते हैं, किशोरों में जैसे जैसे बॉडी में बदलाव आते हैं तो वो इन सब चीज़ों के प्रति आकर्षित होते हैं। तो समय रहते उन्हें जो है यौन संबंधों के बारे में, इनसे फैलने वाली बीमारियों के बारे में अवेयर किया जाए ताकि वो इनसे ग्रसित ना हो जाएं। किशोर किशोरियों को असुरक्षित यौन संबंध के कुप्रभावों के बारे में शिक्षित करना, गर्भ निरोधक सेवाओं को पहुंच और खरीद के भीतर बनाना, खाद्य संपूरक और जो पौष्टिक सेवाएं हैं इन्हें उपलब्ध कराना और बाल विवाह को रोकने के लिए कानूनों को सुदृढ़ करना, ये कुछ राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 में किशोर किशोरियों के लिए किए गए प्रयास हैं। तो इनके बारे में ये, ये ध्यान राष्ट्रीय जनसंख्या नीति सन 2000 में दिया है।
देखिए, इसी के साथ आपका ये अध्याय समाप्त हो जाता है। यहाँ पर आपका अध्याय समाप्त नहीं होता है, इसी के साथ क्लास नाइन्थ की जो ज्योग्राफी है ये किताब भी आपकी समाप्त हो जाती है। अब हम लोग जल्दी ही क्लास टेंथ की ज्योग्राफी भी स्टार्ट करेंगे। आप लोगों से मैं फिर से कहना चाहूँगा कि अब आपको कोई नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग डायरेक्ट हमारे Telegram Channel पर जाकर नोट्स को परचेज कर सकते हैं और नोट्स के साथ साथ आपको इस पूरे की पूरी बुक की टेस्ट सीरीज भी आपको साथ में दी जाएगी, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो आशा करता हूँ कि आपको ये सीरीज पसंद आ रही होगी। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।